विद्या ने पूरे परिवार के सामने अपने मन की बात कह दी है। विद्या ने पूरे परिवार से कह दिया है कि अब शादी होकर रहेगी रूही और अरमान की। हालांकि इस शादी के लिए पोदार परिवार दो हिस्सों में बढ़ चुका है। परिवार के आधे लोगों को ये रिश्ता मंजूर है तो वहीं आधे लोगों को ये रिश्ता बिल्कुल मंजूर नहीं है। वेल, क्रिश तो बार बार सबसे कह रहा है कि ये शादी नहीं हो सकती। क्रिश बार बार सबसे कह रहा है कि ये शादी गलत है क्योंकि अभीरा भाभी की जगह इतनी जल्दी अरमान भाई की जिंदगी में कोई नहीं ले सकता। अब आगे आने वाले ट्रैक में क्या कुछ होने वाला है, चलिए आपको बताते हैं। वेल, माधव इस रिश्ते के खिलाफ होने वाला है और अपनी बात पूरे परिवार के सामने साफ साफ कह देगा। माधव पूरे परिवार से साफ साफ कह देगा कि ये जो शादी है इसमें मैं शामिल नहीं होऊंगा क्योंकि अभीरा का हक मैं किसी और को नहीं दे सकता। रूही इस परिवार की बेटी है, रूही मेरे दिल के भी करीब है, लेकिन अभीरा के साथ नाइंसाफी मैं नहीं होने दूंगा। माधव साफ साफ सबसे कह देगा। क्रिश भी साफ साफ सबसे कह देगा कि अभीरा भाभी की जगह इतनी आसानी से कोई नहीं ले सकता। वहीं दूसरी तरफ आप देखेंगे कियारा सबसे कहेगी कि क्यों नहीं, अगर अभीरा भाभी इस घर से जा ही रही हैं तो रूही भाभी अरमान भाई की जिंदगी में क्यों नहीं आ सकती। वेल, आपको बता दें मनीषा भी इस शादी के खिलाफ होने वाली है, लेकिन काजल इस शादी को सपोर्ट करने वाली है। काजल को इस शादी में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। पूरा पोदार परिवार इस शादी को लेकर दो हिस्सों में बटा होने वाला है। वहां दूसरी तरफ अरमान और अभीरा का डाइवोर्स अप्रूव हो चुका है और डाइवोर्स अप्रूव होने के साथ ही दादी सा ने दस मिनट का समय दिया है अभीरा को और अभीरा से कहा है कि दस मिनट के अंदर ये घर छोड़कर चली जाओ। अब आगे कहानी में क्या कुछ होता है देखना होगा।